टीवी सीरियल अनुपमा में रोमिल के कमरे से गायब हुए पैसे मिल जाते हैं, जिससे उसके बाद रोमिल को सबके सामने बेइज्जती सहनी पड़ती है। अनुपमा सच्चाई पता कर लेती है। टीवी सीरियल अनुपमा में सही की हार और गलत की जीत होते हुए दिखाई दे रहा है। घर में खोए हुए पैसे ढूंढे जाएंगे तो वे पैसे पाखी को रोमिल के कमरे से मिल जाते हैं। कपाड़िया मेंशन का हर इंसान ये देखकर हैरान हो जाता है और सभी रोमिल को चोर समझते हैं। रोमिल चिल्ला चिल्ला कर कहता है कि ये पैसे उसने नहीं चुराए हैं। वह सबको बताता है कि अगर उसे पैसे चुराने होते तो वह ये पैसे घर में ना रखता, कहीं बाहर चला जाता। ऐसे में वह कहता है कि उसे ये पैसे अधिक और बरखा ने उसके कमरे में रखे हैं ताकि उसे फंसा सके। रोमिल के बार बार चिल्लाने पर अंकुश गुस्सा हो जाता है और उसे जोरदार थप्पड़ मार देता है। इसके बाद अनुपमा घर में पुलिस बुलाने की बात कहती है। वह कहती है कि फिंगरप्रिंट स्कैन के जरिए सब कुछ साफ हो जाएगा। इस पर अधिक फौरन कहता है कि इसमें पुलिस को क्यों शामिल करना है, ये घर की बात है। अधिक की बातों से अनुपमा को पता चल जाता है कि ये सब अधिक ने ही किया है। अनुपमा ये साबित करना चाहेगी, लेकिन अनुज काफी गुस्से में दिखाई दे रहा है और वह घर में अधिक और रोमिल को आखिरी चेतावनी देता है। उधर शाहनिवास में वनराज काव्या को अपने मन की बात बताता है। काव्या बापूजी के साथ अपने मन का दुख शेयर कर रही होगी, तब लीला जाकर तमाशा खड़ा कर देती है। काव्या बार बार माफी मांगती है और तब के जल उसे समझाएगी कि अपनी गलती पर माफी की उम्मीद करना ठीक है, लेकिन माफी की डिमांड करना गलत है।